नमस्कार मैं और ओध कुमार अपनी श्वर नेशन देख रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर आ रही राज़ानी पतना से जहां अनन सिंग को बड़ी रहत मिली है वाइरल आजियो मामले में आपको बताएं कि मुकामा के बाहुवली वधायक अनन सिंग गिरफतार किये गए थ थे वाइरल आजियो और साथ थे उनके गाहों से हत्यार मिलने के मामले में तो एक मामला जो की वाइरल आज़ियो से जुरावा था उस पूरे मामले में अनन सिंग को बेल मिल गई है पतना हाई को आपको बताएं कि वहीं दूसरा मामला जो था जिसमें उनके घर से के 47 है तो एक तरफ अनंसिंग की लिए जहां रहा तिखवर तो है दूसरी तरफ आज एक दूसरे मामले में अनंसिंग को बरा घटका भी हाथ लगा है स्बसे बड़ी बत यह अगर बिहार की बात करें तो भीहार में मुकामा चलिकाल रहांदा की बाह vaccine सुनवाई हो रही थी उसमें एक में उनकी बेल पिटिशन को कोट ने मंजूर किया तो दूसरे को जो है वो रद कर दिया गए तमाम जो चीजें वो हुई हैं आपको बता दें कि पंडारा केस में क्यूंकि अनन सिंग को छोड़ करके बाकि जोतने भी उस मामले में अव्यूक दी गई है आपको बताएं कि पंडारा का जो पुरा मामला है उसमें यह है कि अनन सिंग के कहने पर जिस तरीके की खबरें आई थी कि अनन सिंग के कहने पर दो लोग हत्यार के साथ गिरफतार हुए थी और वो लोग हत्या के रादे से पंडारा क पहुंचे थे जिसके आनसईंग खिलाफ चार्षीट भी दायर की जा चुक है हलागि इस मामले में क्योंकि पहले जो बाकि क्या रोपी थे उन सबी लोगों को जमानत ले दी गई थी ते उसी मामले में अनसंग को बेल आत में लेकिन उसके बाद अनसंग के पैतरिक गाउन लदमा में भी जो है से जो है अनन सिंग ने सिरेंडर किया था यह तमाम चीजें हैं और इन तमाम चीजों के बीच में अब अनन सिंग जो है उनके बारे में जो खबर है वो यह कि अनन सिंग को दो मामले जो सबसे जिस मामले में फिलाल वो जील के अंदर है तो उसमें एक मामले में जमालत मिल और उसके बाद लगता है इस मामले का जो ट्राइल है वो चल रहा है हत्यार मामले में अननसिंग को जटका लगा है तो दूसरे तरफ वाइरल आडियो मामले में अननसिंग को बड़ी रहत मिली है रहत ये कि अननसिंग जो है उन्हें जमानत दे दी गई है तो ये खबर है इस वक्त बिहार से जहां पर मुकामा के बाहुवली विधाय का नंसिंग के लिए आज दो महतवपूर्ण खबरे हैं एक में उन्हें रहात मिली है तो दूसरे में कोट ने उनकी बेल पिटिशन को रिजेक्ट कर दिया है फिलाल इतना ही देखते रहे